Good morning students. Today we start the new lesson, lesson number 8 of your English book, PANGONG TSO. PANGONG TSO एक लेक है जो कहाँ प्रेजेंट है? लद्दाख में। आज हम इसी के बारे में पढ़ेंगे। PANGONG TSO या पैंगोंग झील, जो तसो का मतलब होता है लद्दाखी में झील, हिमालय के एक झील है जिसकी ऊंचाई लगभग 45 मीटर है। ये 134 किलोमीटर लंबी है और भारत के लद्दाख से तिब्बत पहुंचती है। ये चीन में भी झील की एक दो तिहाई हिस्सा भी पहुंच जाता है। इसकी सबसे चौड़ी नोक में सिर्फ 8 किलोमीटर चौड़ी है। सर्दियों में शीतकाल या ठंड में ये झील जमती है, इसके बावजूद भी ये नमकीन होने के बावजूद भी ये जमती है। नॉर्मली हम कहते हैं जो प्लेन वाटर या स्वीट वाटर जो होते हैं, जो नमकीन नहीं होते हैं वो जमती है, लेकिन ये नमकीन होने के बावजूद भी सर्दियों में इतनी सर्दी होती है वहाँ पे कि ये जम जाती है। अब हम इसी के बारे में आज हम पढ़ेंगे। Environment greatly influence our quality of life. जो हमारे आसपास की एनवायरनमेंट है वो हमारे लाइफ को बहुत ही इफ़ेक्ट करती है। A clean environment refresh our surroundings. जो साफ़ सुथरा जो वातावरण होता है हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी को तरोताज़ा करती है। Trees, plants, lakes and other water bodies purify our environment. Lakes replenish ground water and are an important source of recreation and tourism. जो अच्छी मतलब जो लेक की जगह या नदियों के आसपास की जो अच्छा जो एटमॉस्फेयर होता है ये टूरिस्ट को भी अपनी तरफ आकर्षित करती है। They also serve as an important habitat of birds and fish. ये एक इलाका ऐसा भी होता है जहाँ पर फिशेस अच्छी ज़्यादा तादाद में और बर्ड्स वगैरह भी यहाँ पर बसने आती है। तो हम अभी स्टार्ट करेंगे। इस, इसमें अब इन्होंने एक कन्वर्सेशन के रिलेटेड हमें कन्वर्सेशन के द्वारा बताया है कि पैंगोंग जो लेक है इसके बारे में इन्होंने कैसे हमें बताया है। Hoor has recently arrived with her father from a vacation in Ladakh. Hoor है एक लड़की का नाम है, वो अपने फादर के साथ वेकेशन के लिए लद्दाख आई है। Her friends Nadeem and Fatima have come to see her at home. तो वो उसके जो दोस्त है वो उसके उससे मिलने के लिए उसके घर पे आई हुई है। The children are talking in the garden while Hoor's father is busy with the flower beds. तो जो दोस्त है, जो फ्रेंड्स आपस में बात बातचीत कर रहे हैं, तो हूर के जो फादर है वो बगीचे में काम कर रहे हैं। He is within hearing distance. वो लगभग उनसे थो, थोड़ी ही दूर है जहाँ पे वो उनकी बातें सुन सकते हैं। Hoor, do you remember the movie Three Idiots? तो हूर उसको बोलती है कि क्या तुमने वो थ्री इडियट की मूवी देखी है? फातिमा कहती है यस, हाँ देखी है।
Nadeem all is well तो वो कहती है all is well. Hoor in the last scene there is a lake yes or no. Hoor बोलती है जो लास्ट पिक्चर की जो मूवी है, आप लोगों ने भी अगर देखी होगी तो लास्ट में एक बड़ी सी झील दिखाई गई है, बहुत ही साफ़ सुथरी और बहुत ही सुंदर। अगर आपको याद होगा उसमें लास्ट सीन में वो झील दिखाई गई है। तो यही इसको अपने फ्रेंड को भी पूछते हैं कि तुमने उसमें वो झील देखी है, तो नदीम बोलता है यस। फातिमा बोलती है it's beautiful big with long sandy shore. Shore होता है किनारा, जो सैंडी होता है रेतीला, जो उसके आगे पीछे जो उसके साइड पे शोर है उसका जो किनारा है वो बहुत ही रेतीला था और बहुत ही बिग और ब्यूटीफुल था। It changes its colour from green to blue and vice versa. तो ये अपना कलर चेंज करती है, ग्रीन से ब्लू या ब्लू से ग्रीन करती। I would love to go there, तो मैं चाहती हूँ कि मैं उस जगह पर जाऊँ। हूर बोलती है we went there, it's the Ping Pong lake in Ladakh. तो हूर बोलती है क्योंकि वो वेकेशन के लिए वहीं पर गए थे फादर के साथ, तो इसलिए वहाँ से वापस आई थी। तो उसके दोस्त उससे पूछने आए थे कि तू कहाँ गई थी, कहाँ पर घूमने गई थी, तो हमारे उसके बारे में बताओ। तो वो बोलती है हाँ हम वहाँ पर गए थे और उस लेक का नाम वो बोलती है पिंग पोंग लेक, जो लद्दाख में है। ये देखो कितना खूबसूरत है पहाड़ी, देखो झरना, देखो नीचे झील कैसे ग्रीनिश दिख रही है। नदीम लॉफ्स, जो नदीम उसका फ्रेंड होता है वो हंसने लगता है। Ping pong that means table tennis, बोलता है पिंग पोंग का मतलब तो टेबल टेनिस होता है। हूर टू हर फादर, तो अपने फादर की तरफ देख कर बोलती है पापा see what Nadeem is saying, देखो नदीम मुझे चिढ़ा रहा है। हूर्स फादर अप्रोचिंग, अप्रोचिंग मतलब उसके पास आके बोलता है I heard him he is right, ये सही बोल रहा है, पिंग पोंग नहीं है तो क्या है इसका। तो फादर बोलता है uncle what's the three idiot lake called then, तो क्या फातिमा बोलती है कि उस लेक को क्या बोलते हैं। हूर्स फादर कहते हैं it is called Pangong lake, उसको पैंगोंग लेक कहते हैं। Fatima Pangong what name is that, ये क्या नाम है। हूर्स फादर कहते हैं it means a very long curve, इसका मतलब बहुत ही लंबा कर्व, ये मुड़ा जो सीधा ना होके कर्व होता है टेढ़ा, यानी कि ये गोलाई में या कर्व में टेढ़ा है, इसको बहुत ही लंबा कर्व बोलते हैं। इन इसका मतलब पैंगोंग का मतलब यही होता है। तो यानी कि वो अपने फादर के साथ वहाँ वेकेशन के लिए जाती है, तो दोस्त उससे पूछने आते हैं कि तुमने वहाँ क्या किया, और गलती से वो उसका ये बोलती है नाम टेनिस टेबल की तरह नाम बोलती है, क्योंकि उसको वो नाम बोलना नहीं आता। तो इसी पे उसके दोस्त हंसते हैं और उसका फादर आके उसका नाम करेक्शन करता है, बोलता है वो पैंगोंग लेक होता है, जिसका मतलब होता है लॉन्ग कर्व। तो आज के लिए ही इतना है, कल के लिए हम आगे पढ़ेंगे। अब take care, okay students, bye.